Hello students, welcome to my YouTube channel Biology Classes So students, आज की क्लास में हम लोग discussion करेंगे अगनासे जिसको English में क्या बोलते हैं? पैंक्रियाज बोलते हैं तो इससे पिछली वाले classes में मैंने आपको पढ़ाया था यक्रीत के बारे में तो आज की क्लास में discussion करेंगे कि अगनासे क्या है तो चलिए देख लेते हैं अगनासे के बातों को तो चलिए सबसे पहले मैं बता दू कि अगनासे होता है अगनासे हमारे सरीर की क्या है दूसरी सबसे बड़ी क्या होती है तो दूसरी सबसे बड़ी ग्रंती होती है तो जैसा कि आपको पता है कि अगनासे जो होता है ये हमारे सरीर की क्या है दूसरी सबसे बड़ी गरंती है तो सबसे पहली गरंती कौन सी है तो हमारे सरीर की सबसे पहली बड़ी जो गरंती होती हो यक्रीद होती है मैंने आपको यक्रित वाला class जब लिया था तो यक्रित वाले classes में मैंने बताया था कि यक्रित जो होता है यह हमारे सरीर की क्या होती है सबसे बड़ी ग्रंती होती है तो अगर आप यक्रित वाले lecture को नहीं देखे हैं तो description पे link दिया गया है आप वहाँ जा करके उस class को देख सकते हैं तो अगना से हमारे सरीर की क्या है तो अगना से हमारे सरीर की दूसरी सबसे बड़ी क्या होती है ग्रंती होती है सभी को समझ में आ गया यह क्या है दूसरी सबसे बड़ी ग्रंती होती है और दूसरी पॉइंगे या ग्रहली से क्या होती है जूडी होती है किससे जूडी होती है ग्रहली से क्या होती है जूडी है तो ग्रहली आपको पता है यह इस प्रकार से क्या होता है अंग्रेजी अचर के स्याकृतिक होती है ऐसे जो होता है तो जो ग्रहली से क्या होती है ग्रहली से जुड़ी होती है तो ग्रहली इस प्रकार से ऐसे अंग्रेजेटर के सियाकृतिक होती है और इसमें इस प्रकार से जो हता है ग्रहली गनासे क्या होता है ऐसे पत्ती की तरह क्या होती है तो यहीं जो हता है यह किसको क्या करते है ग्र जोता है क्या होता है यह गुलावी ऱंका होता है ठीक है चार पॉिंट समझ में अगनासरे हमारे सरी کی दूसरी सबसे बड़ी 04 गंती है फिर बताएंगे कि यह क्या होता है यह ग्रहडी से जूड़ी होती है तीसरी पॉइंट इसकी सरस्टना कैसी होती है तो यह पत्तिया मचली की तरह होती है फिर चोथे पॉइंट में क्या बताएंगे यहां गुलावी रंग का होता है ठीक है और उसकी बाद ऐसका जो वजन कितना होता है तो 60-90 ग्राम का होता है अगनासे का जूवेट होता है कितना होता है तो 60-90 ग्राम जो होता है इसका वजन होता है तो ये सारी बात आपको समझ में आई चलिए आगे हम बताएंगे कि अगनासे जो होता है अगनासे को मिस्त्रित गंती कहते हैं मतलब अगनासे जो होता है, अगनासे को हम मिस्तरित गंती करते हैं, क्यों करते हैं, क्योंकि अगनासे में दो प्रकार की क्या पाई जाती है, तो दो प्रकार की गंती पाई जाती हैं, मतलब यह जो पैंक्रियाज है, पैंक्रियाज को हम लोग मिक्चर ग्लेंड्स कहते हैं, म पहले हम बायस्तरावी गरंथियों के बारे में देख लेते हैं तो बायस्तरावी गरंथि का मतलब क्या होता है तो यहां पाचक रस निकालने का कारिक करता है मतलब जो एक्जोक्राइन ग्लैंड्स होते हैं वो बैसिकली क्या करते हैं वो भोजन को पाचाने के लिए पाचक रस निकालते हैं जो भोजन को पाचाने में क्या करते हैं सहायता करते हैं और यह जो भोजन को पाचाने में सहायता करते हैं और यह जो पाचक रस निकालते हैं तो चड़िये देख लेते हैं कि कौन-कौन से निकालते हैं, तो यह पाचक रश निमन प्रकार से क्या करते हैं, निकलते हैं, पहला जिसे ट्रिपसीन है, तो यह जो ट्रिपसीन पाचक एंजायम है, ट्रिपसीन किसका पाजन करती है, तो ट्रिपसीन जोता है, यह प्रोटीन का क्या करती है पाचन करती है तो यह बात किसकी रही बाइस्तरावी ग्रंतियों के बारे में तो मैंने बता रहा है कि जो आपका अंतस्तरावी ग्रंती है जो आपका अगनासे है अगनासे को मिसिर गंती करते हैं क्योंकिस में दो प्रकार की ग्रंती पायती है एक बाइस्तरा क्या होता है एक बिश्यश प्रकार की कोश्यका से मिलकर की बनी होती है, जो लाइनिंंग बहुत important है बहुत सारे पेपर में पूसता है कि लेंगर हैंस की दूपिका पाई जाती है option दे देता है ऐसे अगनास है है आस्टेलिया है जापान है चीन है ऐसे करके दे देता है तो बहुत सारे लोग इसको जो एक आस्टेलिया में मार देते हैं तो लेंगरहंस की दूपिका जो है यह किसी दूप का नाम नहीं है बलकि लेंगरहंस की दूपिका जो है एक प्रकार की कोशिका होती है ठीक है जो के अंतस्तराइव गंतियों में क्या होती है पाई जाती है चलिए आगे की तरफ देख लेते इसमें अब देखी यह तीन प्रकार की कोशिका से क्या होती है बनी होती है मतलब जो लेंगर हैंस की दुपिका है यह भी क्या होती है तो यह भी तीन प्रकार के कोशिका से मिल करके क्या होती है बनी होती है पहला हो जाएगा अलफा कोशिका हो जाएगा दूसरा क्या हो जाएगा बीटा कोशिका हो जाएगा तीसरा क्या हो जाएगा घामा कोशिका हो जाएगा तो अलफा कोशिका से क्या होती है अलफा कोशिका से इंसूलीन नामक हर्मोंस निकलता है बीटा से ग्लूकेगा निकलता है और गामा से क्या निकलता है तो गामा से जो है वो सुमेटोस्टेटी नामक क्या होता है हर्मोंस निकलता है ठीक है कौन सार्मोंस निकलता है सुमेटोस्टेटी नामक हर्मोंस निकलता है तो आपको सम कि यह निकलता है अंतास्तारावी गंतियों से आपका हार्मॉन निकलता है इस निकलता हैं अगर कोई पूछे कि बताइए अगनासे कि किस गरंती से पाचे ग्रस निकलता है तो क्या बताएंगे तो आप उसमें बताएंगे बास्त्रावी ग्रंथी और अगनासे की किस ग्रंथी से जो है हर्मोंस निकलते तो वो हो जाएगा आपका अंत्रावी ग्रंथी ठीक है इसी वाले पार्ट को हम लोग क्या काते हैं गरगडी कते हैं जो कि छोटी आत का क्या होता है भाग होता है और ये जो leaf like structure या fish like structure दिख रहा है मतलब ये पत्ती की तरह या फिर ये जो मचली की तरह सा रशना दिख रही है इस वाले भाग को क्या कहा जाता है अगनाशे कते हैं यहां से पाचक्राशी भी निकलता है और हार्मोस क्या होता है निकलते हैं तो हम लोगों ने अंतस्त्रावी ग्रंति को क्या कर लिया कंप्लीट कर लिया तो हम लोगों ने जियाय प्रक्रम का पाचन तंत्र जो टॉपिक है वो कंप्लीटली हो गया है कल मैं आपको इसके आ हरी मिल